हलो एब्रीवन और वेलकम तो आज चैनल आईलोग्स आज हम एक बहुत इंपोर्टेंट आखों की बिमारी के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है क्लोफोमा इसे काला मोतिया या काच मिंदू भी कहा जाता है ये एक ऐसी बिमारी है जिसको silent disease कहा जाता है ये आखों की रौशनी को पूरी तरह से छीन सकती है लेकिन अगर इसका चैक अप सही समय पे किया जाए और इसे जल्दी डाइग्नोज किया जाए तो इससे आखों की रौशनी बच भी सकती है ग्लॉकोमा एक ऐसा condition है जिसमें तीन चीजों का होना जरूरी है सबसे पहले आखों का pressure बढ़ा हुआ रहे है हम हर चेक अप पे आखों का pressure चेक करते हैं ताकि हमें पता चल सके कि वो normal है या नहीं नॉर्मल ये आखों का pressure 10 से 20 के अंतर पे होना चाहिए लेकिन अगर आपका आखों का नस नॉर्मल है यानि आपके पीछे के जो परदे के ओपर एक नस होती है अगर वो normal है तो 10 से 20 का pressure आपके आखों के लिए normal माना जाता है अगर आपके आखों के पीछे के परदे के नस पर पतलापन अल्रडी आ चुका है तो 10 से 20 का प्रेशर भी आपके लिए अबनॉर्मल हो सकता है तीसरा फैक्टर है कि आखों का पेरिफेरल विजन कितना होना चाहिए नॉर्मली आखों का पेरिफेरल विजन साइड से सिकुडने लगता है या फिर शॉर्ट होने लगता है जब ग्लॉकोमा का डिजीज डेवलाप होता है ग्लॉकोमा एक ऐसा मेडिकल कंडिशन है जिससे आखों का प्रेशर बढ़ जाता है आखों का pressure बढ़ने से आख के पीछे के परदे की जो नस है उसके उपर pressure बना रहता है उससे वो नस पतली हो सकती है और उसमें damage हो सकता है ये damage irreversible होता है यानि कि नस का जो हिस्सा पतला हो गया है वो दुबारा से हम तंदुरुस नहीं कर सकते प्लस इस नस के पतलेपन के कारण side की vision या peripheral vision में problem जानी लगती है चलिए अब बात करते हैं glaucoma के लक्षन के बारे में आपको कैसे पता चलेगा कि शायद आपको glaucoma है तो सबसे पहले आखों में दर्द होना, आखों का लाल होना जब आखों का pressure बहुत जादा बढ़ जाता है तो आखों में दर्द और आखों में लालपन होता है दूसरी बात, जब हम lights देखते हैं तो lights के आसपास rainbow color के glare दिखना वो भी एक लक्षन है कि आखों का pressure बढ़ा हुआ है यह इसलिए होता है क्योंकि आख के आगे की जो खीकी होती है या कॉर्णिया होता है उसमें सूजन आ जाती है ग्लाकोमा के कई कारण होते हैं सबसे common कारण है कि यह hereditary है यानि कि फैमिली में अगर किसी को ग्लाकोमा है तो उनके family members को भी ग्लाकोमा हो सकता है जाता है 40 के बाद 40 years of age के बाद important है कि आखों का check-up regularly किया जाए क्योंकि तब जाकर के ग्लाकोमा तुड़ा recognize होने लगता है आखों में हमें उसके लक्षर नज़र आने लगते हैं अब बात करते हैं ग्लाकोमा के treatment options के आज कल science इतना advance हो गया है इसलिए हमारे पास कही levels of treatment है first level हमेशा drops होता है जिससे के हम पता करते हैं कि कौन सा drop है जो आपके आखों में pressure कम कर सकता है जैसे हमारा BP बढ़ता है तो हम दवाई लेते हैं उसी तरह से ये drop भी रोज लेना है इसके एक खासियत है कि एक सही समय पे लेना है अगर drop सुबह 8 बजे और शाम को 8 बजे डालने के लिए कहा गया है तो उसी समय पे drop का असर सबसे अच्छा आखों पर होता है तो इसका ध्यान ज़रूर रखे कहीं drops available होते हैं market में लेकिन आपके आखों के लिए सबसे best drop कौन सा है वो सिर्फ तब पता चल सकता है जब glaucoma कौन से type का है वो पता चले इसके लिए अपने डॉक्टर के साथ consult पीजिए तो glaucoma के बहुत सारे treatment options available है अगर सिर्फ आपके आखों का pressure raised है और पीछे के परदे की नस और आपका visual field normal है तो इसका treatment drops से किया जा सकता है Drops आपके आखों के pressure को कम करते हैं तो आपके आखों में जो एक पानी बनता है जैसे aqueous humor कहते हैं उसका production कम करना या फिर उसका outflow drainage बढ़ाना इन drops का का काम होता है तो इन drops के द्वारा हम आखों का pressure control कर सकते हैं जब eye drops आखों का pressure कम नहीं कर पाते तब हम tablets use करते हैं जिससे कि आखों में aqueous production कम हो जाता है और आखों का pressure automatically कम हो जाता है इन tablets को ध्यान से यूज करना पड़ता है क्योंकि बहुत aged लोग होते हैं या फिर जिनको cardiac diseases और kidney diseases होते हैं उनमें हम ये drops prefer ये tablets प्रिफर नहीं करते उनमें हम एक injection देते हैं जिससे mannitol कहा जाता है जिससे आखों का pressure कम होता है बट only for emergency situations laser treatment धी available है glaucoma को treat करने के लिए जब हमारे आखों का एक angle होता है जो बहुत ही narrow होता है तब उसका outflow बढ़ाने के लिए जो aqueous production आखों को बढ़ाने के लिए हम लोग एक छेद कर सकते हैं आखों के काले हिस्से पर उससे flow बढ़ जाता है और drainage बढ़ जाता है और drainage के लिए एक अलग pathway तयार होता है only with laser which is absolutely no touch so this is a good technique to reduce your pressure if you have angle closure glaucoma can also be used in emergency situations जब medicines और laser effective नहीं होते तब हमें surgical options के तरफ मुढ़ना पड़ता है surgical options में trabecleptomy एक ऐसी surgery है जो कई सालों से successfully की जा रही है glaucoma को treat करने के लिए उससे glaucoma के number of drops नहीं कम हो जाते है उसमें हमारे drainage system जो off the eye जो होता है उसमें एक flap बनाते है उस flap से drainage system बाइपास हो जाता है और उससे थोड़ा सा drainage बढ़ जाता है इससे आखों का pressure control में रहता है second option is to put a valve और shunt in the eye which also acts in a similar way and it provides an alternative route इस latest option जो आया है glaucoma treatment के लिए वो है MIX minimally invasive glaucoma surgery इसमें छोटे से devices होते हैं जो microscopic devices होते हैं जिसे आखों के drainage system में डाल दिया जाता है जिससे की हमारा आखों का outflow of acquies बढ़ जाता है तो overall glaucoma के बारे में एक short में मैंने आपको जानकारी दी है जिससे की उन्हें पता चलता है के glaucoma के कारण, लक्षन और उसका इलाज क्या है glaucoma एक ऐसी disease है जिसका कोई reversible factor नहीं है लेकिन उसको maintain किया जा सकता है अगर सही से उसका ध्यान रखा जाए तो आखों में रौशनी बच सकती है glaucoma में silently यानि के बिना पता चले ये disease बढ़ता जाता है इसलिए regular check-ups बहुत जादा ज़रूरी है तो हर 3 महीने में या 6 महीने में जब आपके डॉक्तर आपको suggest करें आखों के pressure के check-up के लिए जरूर जाईए साल में एक बार आपको आखों का OCT scan यानि के आखों के पीछे के परदे के नसका layer by layer scan आपने अपने ophthalmologist के पास करना चाहिए एक और test है जिसे कहते है perimetry या visual field test उस test को भी करना ज़रूरी है क्योंकि वो हमारा visual field map करता है इन test पे द्वारा हमें पता चलता है कि जो drops हम यूज कर रहे हैं जो tablets हम यूज कर रहे हैं उनका काम अच्छे से हो पा रहे कि नहीं So this brings us to the end of our episode on glaucoma Please like, share and subscribe And if you have any questions, drop them down in the comments below Thank you